Welcome to Rajesh kitchen. आज राजेश किचन में हम आपको मिनी समोसा, जो कि बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही आसानी से बहुत जल्दी घर में बन जाता है और इसको आप 10-15 दिन के लिए रख भी सकते हैं, ये ख़राब नहीं होता। तो चलिए शुरू करते हैं। समोसे के लिए मैदा ले लिया है लगभग 250 ग्राम। अब हम इसमें डालेंगे 2 चम्मच डालडा घी। आप इसमें रिफाइन भी डाल सकते हैं। इसमें डालेंगे करीब आधा चम्मच अजवाइन और स्वाद अनुसार नमक भी डाल देते हैं इसमें। सबसे पहले हम इसको मिक्स करेंगे। नमक, अजवाइन और घी अच्छे से इसको हाथों से मिक्स करना है। ये देखिए मोयम हमारा अच्छे से मिल गया है, ये बनने लगा है। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के एकदम टाइट सख्त इसको गूंथ लेंगे। एक साथ पानी हमको नहीं डालना है, इसका एकदम टाइट हमको आटा लगाना है। ये देखिए हमारा समोसा का डो तैयार है, एकदम फर्स्ट क्लास। कितना सख्त आटा लगा है। को एक कपड़ा भिगो के और इसको अच्छे से ढक के रख दीजिए रेस्ट होने के लिए। तब तक हम अपनी फिलिंग तैयार करते हैं। चलिए हम फिलिंग तैयार कर लेते हैं। ये हमने लगभग 200 ग्राम मूंग की दाल, जो कि बिगर छिलके वाली है, इसको भिगो लिया था 2-3 घंटे के लिए और इसका सब पानी एकदम स्ट्रेन कर लिया है एकदम से। तब भी अभी हल्का हल्का है, अभी इसको भुनेंगे हम। ये हमने कढ़ाई रख ली है, कढ़ाई हमारी गर्म हो गई है। अब हम इसमें डालेंगे करीब 2 चम्मच सरसों का तेल। तेल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा जीरा और थोड़ी सी हींग। जीरा हमारा चटकने लगा है। अब हम इसमें डालेंगे अदरक, लहसुन और मिर्च का पेस्ट करीब 1 चम्मच। इसको हमको अच्छे से भुनना है जिससे इसका अदरक, लहसुन और मिर्च का कच्चापन निकल जाए। अब हम इसमें डाल देंगे करीब 1 चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच कुटा मिर्च और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। इसको भी हम इसी तेल में भून लेते हैं। अब हम अपना ये मूंग की दाल इसमें डाल देते हैं और इसको भी अच्छे से भूनते हैं।
बिल्कुल हाई फ्लेम पे आपको इसको भुनना है। इसका पानी एकदम से सूख जाना चाहिए, ज़रा सा भी पानी नहीं रहना चाहिए, जिससे आप काफ़ी समय तक इस समोसे को रख सकते हैं। देखिए इस स्टेज तक हमको दाल को
को भुनना है जिससे इसमें कुरकुरापन आ जाए।
अगर पानी रहेगा तो आप समोसे को लंबे समय तक नहीं रख पाएंगे।
अब हम इसको एक मिक्सर में डाल के इसका दरदरा पाउडर बना लेंगे। एकदम बारीक पाउडर नहीं बनाना है, हल्का दरदरा रहना चाहिए।
ये देखिए इस तरीके से समोसे की फिलिंग हल्का सा दरदरा आप इसी तरीके से कूट लीजिए मिक्सर में डाल के, पूरा फाइन पाउडर नहीं बनाना इसका। अब इसको हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं और इसी मिक्सर में आपके घर में कोई भी गठिया हो, सेब हो या कोई भी नमकीन पड़ी हो, आप ये गठिया डाल के इसको भी दरदरा पीस लीजिए। ये देखिए गठिया भी हमने बारीक पीस लिया है। अब इसको भी इसी मिक्सचर में ऐड कर देते हैं। इससे Samosa हमारा बहुत ही बेहतरीन और लाजवाब बनेगा। अब इसमें हम डालेंगे लगभग आधा चम्मच अमचूर पाउडर और आधा चम्मच से थोड़ा कम ही नमक डालेंगे, क्योंकि गठिया में भी नमक होता है, इसलिए थोड़ा नमक हम कम डालेंगे और इसको अच्छे से मिला लेंगे। आप ये स्टफिंग बना के आप आराम से फ्रिज में रख भी सकते हैं। आपका काफ़ी दिन तक ये ख़राब नहीं होगा, क्योंकि इसमें पानी नहीं है, बिल्कुल सूखा है। अब ये हमारी समोसे की फिलिंग बिल्कुल तैयार है। चलिए अब हम इसको भी चेक कर लेते हैं। ये देखिए मैदा हमारा कितना अच्छे से सेट हो गया है। एक बार इसको अच्छे से गूंथ लेंगे। अब इसकी छोटी छोटी आप लोई काट लीजिए। ये देखिए इतना बड़ा बड़ा लोई आप काट लीजिए। ये देखिए हमने सारी लोई काट ली है समोसे के लिए। क्योंकि मिनी समोसा है इसलिए छोटा लोई ही रखना ज़रूरी है। अब हम इसको बेल लेते हैं। एक तो आपको बेल के दिखाते हैं। इस तरीके से आप गोल करके, आप बिल्कुल गोला नहीं बेलना है, इसको थोड़ा लंबे में और थोड़ा मोटा ही रखना है।
अब आप इसको बीच से काट दीजिए। अब हम आपको दिखा रहे हैं कैसे भरा जाएगा। और इस पर किनारे किनारे पानी लगा लीजिए। अब ये दोनों साइड को आप इस पर रख के इसको हाथ से प्रेस कर दीजिए, अच्छे से दबा के प्रेस कर लीजिए। ये कोन बन गया। अब इसमें हम अपनी फिलिंग भरेंगे। अच्छे से दबा के आप अपनी फिलिंग इसमें भर लीजिए और फिर हल्का सा पानी और लगा के आप इसको इस तरीके से ऐसे फोल्ड कर दीजिए। ये देखिए आपका कितना मिनी समोसा, क्यूट सा समोसा तैयार है। देख रहे हैं इस तरीके से। एक और हम आपको भर के दिखाते हैं। आप ऐसे लीजिए, इसके साइड में पानी लगाइए और ये दोनों सिरे को ऐसे चिपकाइए इसमें और इसको अच्छे से पैक कर दीजिए। पैक करके इसको आप ऐसे रख के इसमें थोड़ी सी फिलिंग भर दीजिए। देख रहे हैं, इसको ऐसे दबा के बढ़िया से और हल्का सा पानी किनारे पे लगा के आप इसको इस तरीके से फोल्ड कीजिए और फिर ये ऐसे दबा दीजिए। देख रहे हैं, इसी तरीके से आप अपने सारे समोसे तैयार कर लीजिए। ये देखिए हमने अपने सारे समोसे फिल कर लिए हैं। कितना क्यूट समोसा लग रहा है आपको। अब हम इसको फ्राई करते हैं। चलिए समोसा हम अपना फ्राई कर लेते हैं। ये हमने कढ़ाई रख ली है, इसमें डालेंगे रिफाइन अच्छे से, काफ़ी अच्छे मात्रा में, जिससे समोसा हमारा उसमें डूब जाए। तेल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। बहुत हीट करके हमको समोसा नहीं डालना है, नहीं तो हमारे सारे समोसे के ऊपर वो स्पॉट पड़ जाएंगे और वो अच्छे से पकेंगे नहीं। ये देखिए इस तरीके से आप डालिए। ये बहुत तेज़ से खोलना नहीं चाहिए और समोसा डालने के बाद कुछ देर के बाद आपको अपना फ्लेम बिल्कुल स्लो कर देना है। और अगर समोसा का ऑयल अगर ठंडा होगा तो आपके सारे ये समोसे खुल जाएंगे तो फिर सारा उसका अंदर का फीलिंग बाहर आ जाएगा। हमको हाई फ्लेम में डालना है और फिर फ्लेम 2-3 मिनट के बाद एकदम लो कर देना है। अभी आप देख रहे हैं ना, फ्लेम तेज है, अच्छे से खोल रहा है। जब लो कर देंगे आप तो केवल हल्का हल्का बस बुलबुला आएगा।
अब फ्लेम को हमको बिल्कुल स्लो कर देना है, नहीं तो Samosa हमारा पूरा लाल हो जाएगा और अंदर से पकेगा नहीं। आप इसको बीच बीच में टर्न करते रहिए, ऊपर का नीचे, नीचे का ऊपर। आप देख रहे हैं, अब ये फ्लेम हमने कम कर दिया। अब केवल आपको देखिए हल्का हल्का बुलबुला केवल दिखाई देगा। इसी आंच में आपको करीब 5-7 मिनट तक पकाना है, जब तक ये अच्छे से लाल न हो जाए। ये देखिए समोसे हमारे एकदम से अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब इससे ज़्यादा हमको लाल नहीं करना है, क्योंकि इसको बाहर अगर आप निकालेंगे ना तो ये और थोड़ा सा डार्क होगा, इसलिए हमको अब इसी स्टेज पे इसको निकाल लेना है। ये देख रहे हैं कितना बेहतरीन कलर आया समोसे का। अभी ये और हल्का सा लाल होगा। इसको एक आप टिश्यू पेपर पे निकाल लीजिए। देखिए हमारे मिनी समोसे कितने बेहतरीन बन के तैयार हैं। अब हम आपको प्लेटिंग करके दिखाते हैं।
ये देखिए कितना लहरा मिनी समोसा बन के तैयार है। आप इसे चाय के साथ एंजॉय कीजिए। अगर आपको ये मिनी समोसे की रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और subscribe करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you.